अस्सलाम वालेकुम। Protozoa में आज हम पढ़ेंगे phylum Apicomplexa, phylum Ciliophora and phylum Myxozoa, और ये हमारा लास्ट लेक्चर होगा Protozoa का। Phylum Apicomplexa जो है ना, इसमें बेसिकली पैरासाइट्स हैं, जिनमें क्या होता है, एपिकल एंड। एपिकल एंड आप पिक्चर में देखें, ये बेसिकली ना penetration to the host cell, host cell के अंदर जाने के लिए ना ये एंड यूज़ किया जाता है। इनमें भी सिर्फ एक तरह का न्यूक्लियस होता है और इनमें ना तो सीलिया होते हैं ना ही फ्लैजेला होते हैं, लेकिन कुछ रिप्रोडक्टिव स्टेजेस ऐसी हो सकती हैं जो सीलिया या फ्लैजेला कंटेन करती हैं। अब इसकी जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्लास है वो है क्लास स्पोरोजुआ। इन्हें हम स्पोरोजुआ क्यों कहते हैं? क्योंकि इनकी एबिलिटी होती है कि ये रेजिस्टेंट स्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं, उनको हम ऊसिस्ट भी कहते हैं। और ये बनते कब हैं? सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान। इसमें दो इम्पॉर्टेंट जेनरा हैं जो कि डिजीज़ काज करते हैं, एक तो प्लाज्मोडियम का है और एक कॉक्सीडियंस है। और ये जो है ना इंट्रा सेलुलर पैरासाइट्स होते हैं। अब आपने ये याद रखना है कि कौन सा फाइलम एक्स्ट्रा सेलुलर पैरासाइट है और कौन सा इंट्रा सेलुलर। लाइफ साइकिल इनमें ना तीन फेजेस होती हैं। फर्स्ट वन है शीजोगोनी, सेकंड वन है गमीटोगोनी, थर्ड वन है स्पोरोगोनी। सो सबसे पहले शीजोगोनी। शीजोगोनी हमने पहले भी इससे रिलेटेड हम पढ़ चुके हैं 1st lecture में Protozoa के, कि जो मल्टीपल फिशन होती है ना ए सेक्सुअल स्टेज में, इसमें क्या होता है कि ना नंबर ऑफ माइटोटिक डिवीजन्स होती हैं। सो न्यूक्लियस की बहुत ज़्यादा ना कह लें कि डिवीजन्स हो जाती हैं, न्यूक्लियस बहुत ज़्यादा डॉटर न्यूक्लियाई बन जाते हैं, फिर साइटोप्लाज्म की भी उतनी ही डिवीजन्स होती हैं और एक एक पेरेंट सेल से ना a lot of daughter cell जो है वो बन जाते हैं। तो इनको इस फाइलम में कहा जाता है मीरोजॉइड्स। ये होस्ट सेल को छोड़ देते हैं और बाकी सेल को ना इन्फेक्ट करते हैं। अब सेकंड क्या है, गमीटोगोनी। गमीटोगोनी नाम इंडिकेट कर रहा है गमीट्स बनेंगे और इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की फेज़ है ये। इसमें ना दो तरह के गमीट्स बनते हैं पैरासाइट्स में, एक तो माइक्रो गमीट्स होते हैं, गमीटोसाइट्स होते हैं, या मैक्रो गमीटोसाइट्स होते हैं। जो माइक्रो गमीटोसाइट्स होते हैं ना, उनमें मल्टीपल फिशन होती है और वो माइक्रो गैमीट्स बनाते हैं, और माइक्रो गैमीट्स जो होते हैं ना उनमें दो फ्लैजेला होते हैं, ठीक है। और उसके बाद जो मैक्रो गमीटोसाइट्स होते हैं ना वो एक सिंगल मैक्रो गैमीट बना लेते हैं, और माइक्रो गैमीट जो होता है ना वो फर्टिलाइज करता है मैक्रो गैमीट को, और क्या प्रोड्यूस होता है, जाइगोट। और जाइगोट जो होता है ना ये इंक्लोज होता है, और क्या इसको क्या हम कहते हैं, ऊसिस्ट। इसकी बेस पे ऊसिस्ट इसको कहा जाता है, इसलिए इस क्लास को हम क्लास स्पोरोजुआ कहते हैं। उसके बाद है स्पोरोगोनी। अब जो जाइगोट है ना उसमें मियोसिस होगी और रिजल्टिंग सेल्स जो हैं उनमें डिवीजन होगी माइटोसिस और इस प्रोसेस को हम कहते हैं स्पोरोगोनी, क्योंकि इसमें एज ए रिजल्ट जो डॉटर सेल्स प्रोड्यूस होते हैं ना वो स्पोरोजाइट्स होते हैं, एक ऊसिस्ट में प्रेजेंट होते हैं और इनका रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है। और स्पोरोजाइट्स जो हैं ये इन्फेक्ट करेंगे न्यू होस्ट को, मतलब जैसे ही ये न्यू होस्ट के अंदर जाएंगे ना ऊसिस्ट डाइजेस्ट हो जाएगा और ये न्यू होस्ट को अटैक करना शुरू कर देंगे। यहाँ पे आप प्लाज्मोडियम जो कि मलेरिया काज करता है उसका लाइफ साइकिल देख लेते हैं। तीनों जो फेजेस हैं ना उनको आपने माइंड में रखना है। अब प्लाज्मोडियम के लाइफ साइकिल में ना दो होस्ट हैं, एक तो वर्टिब्रेट होस्ट है जिसको हम डेफिनेटिव होस्ट भी कहते हैं क्योंकि इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है। सेकंड मॉस्किटो होस्ट है जिसे हम इंटरमीडिएट होस्ट भी कहते हैं क्योंकि इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है। अब शिजोगोनी जो है वो हो रही है पहले लीवर सेल में, उसके बाद होगी रेड ब्लड सेल में। गमीटोगोनी जो है वो भी रेड ब्लड सेल में हो रही है। उसके बाद मॉस्किटो जो है ना वो फीड करेगा उस इंडिविजुअल पे जिसको मलेरिया है, और पैरासाइट्स जो है वो <clears throat> अपने ब्लड में ले लेगा और गमीटोसाइट्स जो हैं वहाँ पे फ्यूज़ हो जाएंगे पैरासाइट में जाके, जाइगोट बन जाएगा, जाइगोट गट में चला जाएगा और ट्रांसफॉर्म हो जाएगा ऊसिस्ट में। फिर स्पोरोगोनी तब होगी, हेप्लाइड स्पोरोजाइट्स बनेंगे जो एंटर हो सकते हैं न्यू होस्ट में, जब मॉस्किटो जो है वो बाइट करेगा किसी और इंडिविजुअल को। यहाँ पे डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंटेशन देख लें। सबसे पहले शिजोगोनी है, स्पोरोजाइट्स जो हैं वो लीवर में हैं, उसके बाद मीरोजाइट में कन्वर्ट हो रहे हैं, रेड ब्लड सेल में भी शिजोगोनी हो रही है। उसके बाद गमीटोगोनी जो है वो भी रेड ब्लड सेल में ही होती है और गमीटोसाइट्स बन गए हैं। और उसके बाद जो मॉस्किटो है उसने ब्लड ले लिया इन्फेक्टेड इंडिविजुअल का, वहाँ पे क्या हुआ जाके गैमीट्स बन गए, जाइगोट बन गया, जाइगोट ने उसे ऊसिस जो है वो डेवलप कर लिया। अब ये मॉस्किटो जब किसी इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म को जाके मतलब खाएगा, इस पर फिर उसके ब्लड पे फीड करेगा तो स्पोरोजोइट्स जो है उसकी बॉडी में एंटर हो जाएंगे। ठीक है। अब सिम्टम्स क्या क्या है मलेरिया के? मलेरिया के सिम्टम्स जो है ना ये पीरियडिकली होते हैं, सम टाइम 48 आवर्स के बाद, सम टाइम 72 आवर्स के बाद, डिपेंड करता है। ठीक है, इसलिए इनको हम कहते हैं प्रॉक्सिसम्स। चिल्स और फीवर, जैसे जैसे पैरासाइट मेच्योर होता जाएगा ना उतनी ही शिद्दत आती जाएगी चिल और फीवर में। और क्या होगा कि एट the end rupture हो जाएगा रेड ब्लड सेल्स का और टॉक्सिक मेटाबोलाइट्स जो हैं वो रिलीज़ हो जाएंगे बॉडी में और डिजीज़ जो है वो अपनी पीक पे आ जाएगी। उसके बाद है फोर स्पीशीज़ प्लाज्मोडियम की जो कि ह्यूमन मलेरियल पैरासाइट्स हैं। सबसे पहले है पी वाइवैक्स। ये ऐसा मलेरिया काज करता है जिसमें सिम्टम्स हर 48 घंटे के बाद शो होते हैं। ये आपने याद रखना है कि इनकी टाइम ड्यूरेशन क्या है।
ये आ, वैसे तो नियरली ख़त्म हो चुका है, इरेडिकेट हो चुका है, ठीक है, लेकिन ये हो भी तो ये टेम्परेट रीजन्स में होता है। उसके बाद है पी ओवेल। पी ओवेल जो है ये रेयरेस्ट फॉर्म है और ये ट्रॉपिकल है डिस्ट्रीब्यूशन में, इनकी डिस्ट्रीब्यूशन भी याद रखनी है। पी फॉल्सीपैरम जो है ये विरुलेंट फॉर्म है और इसके सिम्टम्स इरेगुलर होते हैं, कोई पता नहीं कब हो जाएं, ठीक है, कितने दिनों बाद दोबारा शो हो जाएं। एक टाइम था जब ये वर्ल्ड वाइड वाइड था डिस्ट्रीब्यूशन में, लेकिन आजकल ये सिर्फ ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल है। उसके बाद पी मलेरियाई, ये जो है ना ये वर्ल्ड वाइड है डिस्ट्रीब्यूशन में और ये ऐसा मलेरिया काज करता है जिसमें हर सेवेंटी टू आवर्स के बाद ना सिम्टम्स जो हैं शो होते हैं। उसके बाद कॉक्सीडायोसिस। कॉक्सीडायोसिस जो है ना हमने पढ़ा कॉक्सीडियन सेकंड जीनस है। जो कॉक्सीडायोसिस है ना ये डिजीज़ है पोल्ट्री की, शीप, कैटल्स और रैबिट्स वगैरह को इफ़ेक्ट करती है। इसमें दो जेनरा हैं, आइसोस्पोरा और अमीरिया, और ये इंपॉर्टेंट पैरासाइट्स हैं पोल्ट्री के। अब है क्रिप्टोस्पोरोडियम। क्रिप्टोस्पोरोडियम जो है ये क्रोनिक डायरिया काज करता है एड्स पेशेंट में। ये विजुलेंट होता है ऐसे इंडिविजुअल्स में जिनका इम्यून सिस्टम वीक हो, और ये सिर्फ अकेला एक ही नॉन प्रोटोजोआ है जो रेजिस्ट कर सकता है क्लोरिनेशन से। क्लोरिनेशन से ये नहीं मरता, ठीक है, क्रिप्टोस्पोरोडियम। उसके बाद नेक्स्ट इसमें एक डिजीज़ आ जाती है टैक्सोप्लाज्मोसिस। अब ये जो है ना ये मैमल्स की और बर्ड्स की डिजीज़ है, मैमल्स में ह्यूमन भी। इसकी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रही है कैट में। इन्फेक्शन इसका तब होता है जब ऊसिस्ट ना हम एक ऐसी फूड खा लें, ठीक है, जिसमें ऊसिस्ट हों, या फिर हम एक ऐसा मीट खा लें जिसमें इंसिस्टेड मीरोसाइट्स हों। और इसका इन्फेक्शन जो ह्यूमन में होता है ना एसिम्टोमेटिक होता है, मतलब बज़ाहिर कोई सिम्टम नज़र नहीं आते, लेकिन बीमारी अंदर ही अंदर फैल रही होती है। और अगर एक दफ़ा इन्फेक्शन हो जाए तो उसके बाद इन इफ़ेक्टिव इम्यूनिटी जो है वो डेवलप हो जाती है। लेकिन अगर ऐसी वुमेन जो इन्फेक्ट हो जाए ड्यूरिंग प्रेगनेंसी तो क्या होगा कि ये कंजेनिटल टॉक्सोप्लाज्मोसिस हो जाएगी। और ये जो है ये मेजर कॉज है स्टिल बर्थ का और स्पॉन्टेनियस अबॉर्शंस का। और अगर बेबी सर्वाइव भी कर जाता है तो मेंटल रिटार्डेशन हो जाएगी और एपिलेप्सी हो जाएगी। और इसका जो क्योर है वो भी नहीं है कोई, ठीक है। और इसके लिए जो प्रिकॉशंस हैं, एक तो ये कि कैट से अपने आप को अलग रखें, ठीक है, और दूसरा जो रॉ कुक्ड मीट है ना उससे इज्तनाब करें। उसके बाद जो नेक्स्ट है ना Phylum Ciliophora. Phylum Ciliophora में ना सबसे मोस्ट नॉन जो है ना प्रोटोजोआ जो बहुत कम्प्लेक्स हैं वो आते हैं। इसका हैबिटेट जो है मेरीन है और फ्रेश वाटर है।
और इनमें क्या होता है, सीलिया होते हैं लोकोमोशन के लिए और फीडिंग के लिए, ठीक है। और इनमें रिजिड पेलिकल होती है जिसकी ऑलमोस्ट फिक्स शेप होती है। इसमें डिस्टिंक्टिव साइटोस्टोम होता है, माउथ स्ट्रक्चर, डाईमॉर्फिक न्यूक्लियाई। अब ये वाहिद फाइलम है प्रोटोजुआ का जिसमें दो न्यूक्लियाई प्रेजेंट हैं, एक माइक्रो न्यूक्लियाई और माइक्रो न्यूक्लियाई एक से ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है, और एक मैक्रो न्यूक्लियस जो सिर्फ एक ही होगा। अब इसके हम स्ट्रक्चर्स देख लेते हैं क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फाइलम है प्रोटोजुआ का। इसमें सीलिया होते हैं, ठीक है। सीलिया जो हैं वो फ्लैजेला से छोटे होते हैं, ज़्यादा होते हैं नंबर में और वाइडली डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। और सीलरी मूवमेंट्स इतनी कोऑर्डिनेट होती हैं ना कि ऐसा लगता है सीलिया की एक वेव गुजर रही है बॉडी से, बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता कि इंडिविजुअल सीलिया मूव कर रहे हैं। और सीलिएट जो है ये रिवर्स कर सकते हैं डायरेक्शन ऑफ सीलरी बीटिंग को और डायरेक्शन ऑफ सेल मूवमेंट को। उसके बाद सीलिया का हम फर्दर देख लेते हैं कि ये ना बेसल बॉडी से कनेक्टेड होते हैं, मतलब बेसिस से ना सीलिया एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं और एक नेटवर्क बना लेते हैं। और कुछ जो है ना वो स्पेशलाइज्ड सीलिया भी होते हैं जिन्हें हम कहते हैं सिराए। सिराए जो हैं वो भी मूवमेंट में यूज़ होते हैं। उसके बाद है ट्राइकोसिस्ट। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है कि ट्राइकोसिस्ट कौन से फाइलम में प्रेजेंट होते हैं, तो वो Phylum Ciliophora है। और ये ना पेलिकल के स्ट्रक्चर्स होते हैं और प्रोटेक्शन के लिए यूज़ किए जाते हैं। ये आप इस पिक्चर में देखें ना, ये ट्राइकोसिस्ट नज़र आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ये देखें, इसको एनलार्ज करके दिखाया गया है और गॉफ टी लाइक इसकी अपीयरेंस है, ठीक है। और ये क्या करता है, पेलिकल समटाइम डिस्चार्ज कर देती है ट्राइकोसिस्ट को, लेकिन ये फिर भी कनेक्टेड रहते हैं स्टिकी थ्रेड की हेल्प से। यहाँ पे आप देख लें Phylum Ciliophora, उसका जो रिप्रेजेंटेटिव है पैरामीशियम, उसका स्ट्रक्चर है, इंटीरियर एंड है, पोस्टीरियर एंड है, इसमें ऑरल ग्रूव्स प्रेजेंट हैं, माइक्रो न्यूक्लियस है, मैक्रो न्यूक्लियस है, पेलिकल प्रेजेंट है, साइटोस्टोम है जो कि माउथ लाइक स्ट्रक्चर है। अब इसका हम देख लेते हैं ये फूड कैसे लेते हैं, न्यूट्रिशन कैसी है इनकी। इसमें सिलिएटेड ऑरल ग्रूव होता है, ये आपने पिक्चर में देखा ना, ऑरल ग्रूव है, इसमें सीलिया प्रेजेंट होते हैं। और ये इसके सीलिया जो हैं वो स्मॉल पार्टिकल्स को ले लेते हैं और उनको भेज देते हैं साइटोफेरेंक्स की तरफ। फूड वैक्यूल बन जाता है और जब फूड वैक्यूल का साइज़ एक लिमिट तक पहुंच जाता है ना तो वो ब्रेक हो जाता है और उसके जो पार्टिकल्स हैं ना वो पूरे एंडोप्लाज्म में सर्कुलेट हो जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट इनका जो सेकंड फीडिंग मैकेनिज्म है वो है प्रीडेशन। ये प्रे कैप्चर भी करते हैं, लेकिन वो खुशकिस्मती से अगर कोई प्रे इनके नज़दीक आ जाए तो। लेकिन इसमें ना सिलिएट डाइडीनियम है, ये आप पिक्चर में देखें डाइडीनियम, जग लाइक डाइडीनियम इसको कहा गया है। ये पैरामीशियम पे फीड करता है, पैरामीशियम जो उससे काफ़ी गुना बड़ा है, लेकिन ये टेम्परेरी ऐसी ओपनिंग बना लेता है कि अपने प्रे को ना अपने अंदर ले जाता है, ठीक है, लेकिन वो टेम्परेरी ओपनिंग होती है।
उसके बाद नेक्स्ट है सेक्टोरियंस, तीसरा इनका फीडिंग का मेथड। सेक्टोरियंस जो हैं वो सबस्ट्रेट के साथ अटैच होते हैं। इनमें टेंटिकल्स होते हैं जो प्रे को ना कैप्चर कर ले, पैरालाइज कर देते हैं। प्रे इनका मोस्टली अदर सीलिएट्स होते हैं या फिर अमीबा वगैरह होता है। अब टेंटिकल्स क्या करते हैं कि जो प्रे की पेलिकल होती है ना, उसमें से एक उसको ना डाइजेस्ट करना शुरू कर देते हैं, ठीक है, एक ओपनिंग टाइप बना लेते हैं और प्रे का सारा साइटोप्लाज्म ना उस ओपनिंग से सक करके ना अपनी बॉडी में ले आते हैं। और इनके टेंटिकल्स में ना बेसिकली माइक्रोट्यूब्यूल्स होती हैं जो इस मेथड में ना इन्वॉल्व होती हैं। नेक्स्ट है रिप्रोडक्शन। हमने पढ़ा इनमें दो तरह के न्यूक्लियस हैं, तो अब कौन सा न्यूक्लियस रिप्रोडक्शन के लिए यूज़ होगा? माइक्रो, क्योंकि जो मैक्रो न्यूक्लियस है ना वो लार्ज होता है, पॉलीप्लॉइड है और डेली मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ को वो कंट्रोल करता है। जबकि जो माइक्रो न्यूक्लियस है ना वो स्मॉल है, वो एक से ज़्यादा हो सकता है और उसमें जेनेटिक रिजर्व्स होते हैं। इनमें दोनों तरह की रिप्रोडक्शन होती है, एसेक्सुअल भी है और सेक्सुअल भी है। <clears throat> एसेक्सुअल होगी बाइनरी फिशन और बडिंग, जो कि हम फर्स्ट वीडियो में पढ़ चुके हैं, लिंक मैं दे देती हूँ डिस्क्रिप्शन में अगर आपने नहीं देखी तो। और सेकंड जो है वो कॉन्जुगेशन है। अब हम देख लेते हैं जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है कॉन्जुगेशन वो कैसे होती है। वो जो पार्टनर्स दो इन्वॉल्व होते हैं ना कॉन्जुगेशन में, उनको कहा जाता है कॉन्जुगेंट्स। और इनकी ना वेरियस मेटिंग टाइप्स होती हैं, लेकिन हर स्पीशी जो है ना वो हर मेटिंग टाइप के लिए कंपेटिबल नहीं है। अब जो इनिशियल कांटेक्ट है ना वो अपेरेंट होता है और रैंडम होता है, और जो स्टिकी सिक्रीशंस होती हैं ना पेलिकल की, वो फैसिलिटेट करती हैं एडहेजन को। सीलिएट की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है वो फ्यूज़ हो जाती है और वो इसी तरह रहती है काफ़ी घंटों के लिए। और मैक्रो न्यूक्लियस जो होता है वो तो कोई भी हिस्सा नहीं ले रहा होता, इसलिए वो टूट फूट जाता है। और नया मैक्रो न्यूक्लियस किससे बनता है? जो माइक्रो न्यूक्लियाई के डॉटर सेल्स होते हैं वो नया माइक्रो न्यूक्लियस बना देते हैं। अच्छा, जब वो सेपरेट होती हैं ना सीलिएट प्लाज्मा मेम्ब्रेन, फिर क्या होता है, न्यूक्लियर डिवीजन्स होती हैं, <clears throat> ठीक है, और न्यूक्लियर डिवीजन्स फॉलो की जाती हैं साइटोप्लाज्मिक डिवीजन से, और इस तरह डॉटर सेल न्यू जो हैं वो बन जाते हैं। यहाँ पे आप पिक्चर ए में देखें कि इंडिविजुअल जो हैं ऑपोजिट मेटिंग टाइप के वो एक साथ आए हैं, ठीक है। पिक्चर बी में क्या हुआ है, मियोसिस हुई है और फोर हेप्लाइड प्रो न्यूक्लियाई बन गए हैं। <clears throat> पिक्चर सी में क्या हुआ है कि जो प्रो न्यूक्लियाई और जो मैक्रो न्यूक्लियस है वो डिजनरेट हो गए हैं। माइटोसिस और mutual exchange of pro nuclei, उसके बाद क्या होता है, फ्यूजन हो जाती है प्रो न्यूक्लियाई की डी से एफ तक, और न्यूक्लियर डिवीजन्स होती हैं जो रीस्टोर कर लेती हैं बाकी करैक्टरिस्टिक्स, और उसके बाद साइटोप्लाज्मिक डिवीजन्स होती हैं और न्यू डॉटर सेल जो हैं वो बन जाते हैं।
उसके बाद जो नेक्स्ट है हमारा टॉपिक, कुछ सीलिया ऐसे होते हैं जो सिम्बायोसिस करते हैं, ठीक है। Most ciliates are free living, however some are commensalistic or mutualistic and few are parasitic. Commensalistic कौन सी म्यूचुअल एसोसिएशन होती है, एक को फ़ायदा हो रहा होता है और दूसरे को ना तो फ़ायदा होता है ना ही कोई नुकसान होता है। और म्यूचुअलिस्टिक में दोनों जो हैं उनको फ़ायदा मिलता है। और पैरासिटिक में एक जो है वो अपनी फूड ले रहा होता है और दूसरे को नुकसान हो रहा होता है। तो जो इम्पोर्टेंट एक और पैरासाइट है वो है बेलेंटीडियम कोलाई, ठीक है। ये large intestine of human, pigs और अदर मैमल्स में रहता है। किसी टाइम पे ये सीलिया के हेल्प से फीड करता है और किसी टाइम पे ये एंजाइम सक्रीट करता है जो कि डाइजेस्ट कर लेते हैं होस्ट एपिथेलियम को और एक फ्लास्क शेप अल्सर काज कर देते हैं। और ये ना जिस तरह हमने पढ़ा था ना एंटमीबा हिस्टोलिटिका का ट्रांसफ़र होता है एक इंडिविजुअल से दूसरे इंडिविजुअल में, सेम ये भी उसी तरह फीकल कॉन्टेमिनेशन के थ्रू या वाटर कॉन्टेमिनेशन के थ्रू जो है वो ट्रांसफ़र हो जाता है। वैसे तो ये सारे दुनिया में प्रेजेंट हैं, लेकिन मोस्ट कॉमन है फिलिपाइन में। <clears throat> उसके बाद लास्ट जो है हमारा टॉपिक वो है फाइलम मिक्सोजुआ। इनको हम मिक्सोस्पोरियंस भी कहते हैं। ये एक्स्ट्रा सेलुलर पैरासाइट्स हैं। हैबिटेट क्या है, फ्रेश वाटर और मरीन फिश पे ये रहते हैं, पैरासाइट हैं। और इनमें क्या होता है कि रेजिस्टेंस स्पोर होता है, ठीक है, with one to six coiled polar filaments, उसमें एक या छः तक ना फिलामेंट्स हो सकते हैं। और मोस्ट इकोनॉमिकली इम्पॉर्टेंट मिक्सोस्पोरी जो है वो सेरिब्रेलस है, जो कि इन्फेक्ट करता है नर्वस सिस्टम को और auditory organ of trout and salmon को, और उनमें ना टम्बलिंग डिजीज़ काज करता है। ये विर्लिंग या टम्बलिंग ये ऐसी डिजीज़ होती है जिसमें वो अपना बैलेंस मेंटेन नहीं रख सकती हैं और ऐसे हिचकोले खाती हैं पानी में, ठीक है। और इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम एमसीक्यूज़ देखेंगे Phylum Protozoa के जो तीनों लेक्चर्स हमने पढ़े हैं, एमसीक्यूज़ सारे इनमें से होंगे। So thank you for watching.